हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA TET special classes में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए सुबह की पर्यावरण अध्ययन की क्लास में एक बार फिर से एक नया पार्ट लेकर आया हूँ, जिसमें हम लोग हमारा परिवेश की उच्च प्राथमिक की बुक्स पर आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को चैप्टर वाइज डिस्कस कर रहे थे, जिसके आपके छः पार्ट कंप्लीट करवा दिए थे मैंने। आज इसका Part-7 है, जिसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। इसका नाम है पर्यावरण असंतुलन। इसके साथ ही साथ इसमें हम लोग ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में पढ़ेंगे और अन-, जो प्रमुख बीमारियां फैलती हैं उन सब के बारे में पढ़ेंगे, जल के द्वारा फैलने वाली बीमारियां, अन्य जो पर्यावरण तथा प्रदूषण से रिलेटेड बातें हैं, मुद्दे हैं, उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस पार्ट को। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो यहाँ लगे रेड कलर के बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी पिछली वीडियोज़ को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से जाकर देख लें। तो पहला टॉपिक है पर्यावरण असंतुलन। पर्यावरण असंतुलन क्या होता है? दिन प्रतिदिन जनसंख्या में वृद्धि होने से पृथ्वी पर लगातार दबाव बढ़ रहा है, जो कि पर्यावरण असंतुलन का एक प्रमुख कारण है। स्वतंत्रता के बाद से हमारी जनसंख्या लगभग तीन गुनी बढ़ी है। तो दोस्तों, पर्यावरण में जो असमानता फैल जाती है इसी को पर्यावरण असंतुलन कहते हैं। जैसे कि जनसंख्या दिन प्रतिदिन बढ़ रही है और जनसंख्या के साथ ही साथ जैसे जनसंख्या बढ़ती जा रही है वैसे वैसे रहने की कमी होती जा रही है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, वनों का कटाव हो रहा है। इसके बाद उतनी ही ज़्यादा हम लोगों को, उम, चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है, जितनी ही जनसंख्या बढ़ेगी उतनी ज़्यादा खाने की आवश्यकता पड़ती है। तो यानी कि पृथ्वी पर दिन प्रतिदिन बोझ बढ़ता जा रहा है और, अ, जो प्राकृतिक चीज़ें हैं, जो प्राकृतिक संरचनाएं हैं, जीवधारी हैं, इनकी संख्या दिन प्रतिदिन घटती जा रही है। और यदि यह इसी प्रकार से संख्या घटती रही तो निश्चित है कि पर्यावरण असंतुलन बढ़ेगा ही। तो चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन से। दोस्तों, अब ये पर्यावरण असंतुलन के बारे में आपको बता दिया। पहला क्वेश्चन है, तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, गोबर गैस संयंत्र का उपयोग किस लिए किया जाता है? गोबर गैस संयंत्र क्या होता है? गोबर गैस संयंत्र होता है एक, उम, एक मानव निर्मित या ऐसा संयंत्र होता है जिसके माध्यम से, अ, बायोगैस यानी कि ईंधन बनाया जाता है, पहली चीज़, यानी कि इससे गैसें निकलती हैं जो कि खाना बनाने के लिए उपयोगी होती हैं। इसके बाद इसका जो बचा हुआ मलबा होता है वो खाद के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। ये किसानों के लिए बहुत ही अच्छी योजना है। ग्रामीण क्षेत्रों में गोबर काफ़ी अधिक होता है, जिससे कि गोबर गैस संयंत्र की स्थापना की जा सकती है और इसे बायोगैस प्लांट भी कहा जाता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो है, इसका प्रयोग, इससे ईंधन बनता है, ईंधन। और तीसरी चीज़, ये जो इसका मलबा बचता है वो खाद के रूप में प्रयुक्त होता है। ये तीनों चीज़ें याद रखिए। अब बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पर। गंदे नाले और कारखानों के गंदे मलबे से नदियों में कौन-कौन से हानिकारक पदार्थ मिले गए हैं? तो गंदे नाले और कारखानों का जो ग-, गंदा पानी होता है, इससे नदियों में फ्लोराइड, आर्सेनिक, कैडमियम, सीसा और पारा ये बहुत ही हानिकारक पदार्थ मिल गए हैं। इनकी वैसे मात्रा पानी में होती है, लेकिन एक निश्चित मात्रा होती है, बहुत ही कम होती है जो, लेकिन जब उससे अधिक बढ़ जाती है इनकी मात्रा तो इनसे सभी से अलग-अलग रोग फैल जाते हैं, जो हम लोग आगे डिस्कस कर रहे हैं एक एक करके। जल में आर्सेनिक की अधिकता से कौन सा रोग फैलता है? तो इससे एक ब्लैकफुट रोग होता है, एक संखिया रोग होता है, दोनों लगभग सेम ही होते हैं। और ये रोग आर्सेनिक की अधिकता से फैलते हैं, जो कि जल में आर्सेनिक की अधिकता हो जाती है उससे फैलते हैं। इसके बाद फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, जल में कैडमियम की अधिकता से कौन सा रोग फैलता है? तो इससे इटाई इटाई रोग फैलता है। कौन सा? इटाई इटाई। इनके नाम याद कर लीजिए, ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा, बस ये पूछा जा सकता है कि जल में कैडमियम की अधिकता से कौन सा रोग फैलता है, तो ये इटाई इटाई रोग फैलता है। इसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन है, जल में फ्लोराइड की अधिकता से कौन सा रोग फैलता है? तो ये फ्लोरोसिस फैलता है रोग। कौन सा है? फ्लोराइड जो होता है ये मोस्टली दांतों के लिए उपयोगी होता है और इसकी जो अधिकता हो जाती है शरीर में, एक इसकी कमी से भी रोग होता है और एक इसकी अधिकता से होता है। तो अधिकता से फ्लोरोसिस रोग हो जाता है दांतों में और कमी की वजह से दांत कमज़ोर होने लगते हैं, दांतों में समस्या आ जाती है। इसके बाद सिक्स नंबर है, जल में नाइट्रेट की अधिकता से कौन सा रोग फैलता है? तो ये ब्लू बेबी सिंड्रोम रोग होता है, जो कि जिसमें बच्चे की हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, पैर मुड़ने लगते हैं, ये ब्लू बेबी सिंड्रोम सिंड्रोम ये रोग फैलता है। अब बढ़ते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन पर, ई कोलाई क्या है? तो ई कोलाई अत्यंत सूक्ष्म जीवाणु है जिससे पेचिश रोग हो जाता है। इसकी एक निश्चित मात्रा होती है जल में, यदि वह मात्रा बढ़ जाती है, इससे सूक्ष्म जीवाणु की मात्रा जल में बढ़ जाती है तो इससे पेचिश रोग हो जाता है। कौन सा है पेचिश रोग? किससे होता है? ई कोलाई जीवाणु से। अब इसके बाद बढ़ते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन पर, जल को शुद्ध करने के लिए मुख्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? तो जल को शुद्ध करने के लिए क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है। क्लोरीन को डालने से जल शुद्ध हो जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझ लीजिए आप लोग एक एक चीज़ और एक एक क्वेश्चन को साथ में ही याद करते रहिए, ज़्यादा समय आपके पास नहीं बचा है, इसलिए बिल्कुल भी टाइम ना बर्बाद करते हुए एक एक क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लीजिए। अब अगला है, ई कोलाई जीवाणु कहाँ होता है? तो दोस्तों ये पानी में एक निश्चित मात्रा में पाया जाता है, परंतु इसकी मात्रा बढ़ने लगती है जब, तो ये हानिकारक हो जाता है और ये पानी में ही पाया जाता है। तो यदि आपसे आता है कहाँ होता है? पानी में। तो जब ये पानी में है तो पेचिश रोग पानी से ही होगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन पर, वनों का एक प्रमुख कार्य बताइए। वन वायु को शुद्ध करने में सहायक होते हैं। क्या करते हैं? वन जो होते हैं वायु को शुद्ध करते हैं, क्योंकि इसमें जो होती है ऑक्सीजन गैस निकलती है और ऑक्सीजन गैस के निकलने से जो अन्य गैसें होती हैं वो सभी उत्सर्जित कर ली जाती हैं और अन्य जो गैसें होती हैं वो सभी उनकी मात्रा घट जाती है, ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाती है। तो ऑक्सीजन की मात्रा जब बढ़ेगी तो ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ने से वायु में शुद्धता बढ़ेगी, वायु शुद्ध होगी। तो यदि आपसे प्रमुख कार्य पूछे जाएं तो आप क्या कहेंगे? वायु को शुद्ध रखने के लिए। इसके बाद वर्षा में भी वन सहायक होते हैं। किसके लिए होते हैं? वर्षा के लिए वन सहायक होते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट कारण इसका। और दूसरी चीज, मृदा अपरदन को रोकते हैं वन। अब इसके बाद देखिए आपको मिलान करने को दिया गया, उचित मिलान करना है। इसमें आपको कुछ पॉइंट दे दिए गए हैं, अब आप लोगों को इनका मिलान करना है कि कौन सा किससे मिलान होगा। तो इधर दिए गए हैं वृक्षारोपण, जन जनसंख्या वृद्धि, जल प्रदूषण, छोटा परिवार या वायु प्रदूषण। इधर दिया सुखी परिवार, श्वसन संबंधित बीमारी और पर्यावरण रहने के स्थान की कमी और पेचिश। तो दोस्तों सबसे पहले वृक्षारोपण का संबंध इसमें से किससे हो सकता है? तो वृक्षारोपण का संबंध होगा पर्यावरण से, क्योंकि जब वृक्षारोपण करेंगे तो उससे पर्यावरण का संतुलन बना रहेगा। अब इसका दूसरा आता है जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या वृद्धि से क्या हो रहा है? तो जनसंख्या वृद्धि से रहने के स्थान की कमी हो रही है, क्योंकि जैसी जनसंख्या बढ़ेगी वो उतना ही जनसंख्या जो प्रति व्यक्ति घनत्व होता है वो घटता जाएगा। अगला है जल प्रदूषण। तो जल प्रदूषण से कौन सा रोग फैलता है इनमें से? ये आपका हो जाएगा पेचिश रोग। कौन सा होता है? अभी ऊपर मैंने बताया था कौन सा ई कोलाई जीवाणु से होता है पेचिश रोग। तो वो किसमें? पानी में ही तो पाया जाता है, तो पानी में पाया जाता है तो यानी कि जल प्रदूषण से ही होता है। अगला है छोटा परिवार। तो छोटा परिवार सुखी परिवार, क्या कहा जाता है? छोटा परिवार सुखी परिवार, तो इसका इससे संबंध होगा। अगला है वायु प्रदूषण। तो वायु प्रदूषण का संबंध होगा श्वसन संबंधी बीमारियों से, जैसे दमा हो गई, टीबी हो गई, अस्थमा हो गई, डिप्थीरिया हो गई, ये सभी जो होती हैं ये आपकी वायु प्रदूषण से फैलने वाली बीमारियां होती हैं। अब दोस्तों ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, आप लोगों को बताना है सीएनजी की फुल फॉर्म क्या होती है। सीएनजी की फुल फॉर्म आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बतानी है। अब बढ़ते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर। किस प्रसिद्ध जनसंख्या शास्त्री ने कहा है कि खाद्य सामग्री में वृद्धि सदैव अंक गणितीय क्रम यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे होती है तथा जनसंख्या वृद्धि ज्यामितीय क्रम दो चार आठ सोलह में बढ़ती है, यानी कि इनका जो ये जनसंख्या वृद्धि ज्यामितीय क्रम में बढ़ती है और जो खाद्य सामग्री है ये इनकी वृद्धि अंकगणितीय क्रम में होती है। ये किस किस जनसंख्या शास्त्री ने कहा? तो ये माल्थस ने कहा है। किसने कहा? माल्थस ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन आपका, ये कथन किसका है? तो ये कथन माल्थस का है। अब बढ़ते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन व जलवाष्प आदि गैसें सूर्य से आने वाली विकिरण को अवशोषित कर लेती हैं, जिससे पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है। इसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों जब इसे ग्रीन हाउस इफेक्ट कहा जाता है। यही इसके कारण होते हैं कि ये जो गैसें मैंने ऊपर लिखी हैं, ये जो सूर्य की किरणें आती हैं इनसे विकिरण को अवशोषित कर लेती हैं और इसे वापस नहीं जाने देती हैं। तो जब ये वापस नहीं जा पाता तो इस प्रकार का एक कवच ऐसा बन जाता है, जब विकिरण इसमें आ जाता है और वापस नहीं जा पाता है तो ये जो एरिया है ये पूरा गर्म एरिया हो जाता है। तो इस एरिया के गर्म होने से यहाँ का तापमान बढ़ जाता है। तो ये पूरी पृथ्वी पर ही ऐसा है, तो पूरी पृथ्वी का तापमान बढ़ जाएगा। और जब तापमान बढ़ जाता तो इसे ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट, हरित ग्रह इफेक्ट भी इसका हिंदी में नाम है, याद कर लीजिए। काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं हरित ग्रह प्रभाव क्या होता है, तो ये भी यही होता है। अब इसमें दोस्तों जो उत्सर्जित गैसें हैं, इसमें जो ग्रीन हाउस प्रभाव की गैसें हैं और इनके स्रोत क्या हैं, इनके बारे में चर्चा कर लेते हैं, देख लेते हैं कौन कौन सी हैं। तो सबसे पहले है कार्बन डाइऑक्साइड, सबसे अधिक रोल जो होता है इसी का होता है। और ये क्या जीवाश्म ईंधन और कोयले से प्राप्त होती है। जीवाश्म ईंधन और कोयलों को, कोयले को जलाने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है।
दूसरा है मेथेन। मेथेन क्या होती है? कार्बन डाइऑक्साइड का सूत्र क्या होता है? सी ओ टू होता है। मेथेन का होता है सी एच फोर। तो मेथेन क्या होता है? दलदली भूमि, कीचड़ तथा जानवरों की हड्डियों से। मेनली आप लोग याद रखिए कि दलदली भूमि में जब वहाँ पर पेड़ पौधे सड़ जाते हैं, काफ़ी समय से ऐसा ही पड़ा रहता, दलदल हो जाता है, तो वहाँ से इस गैस का उत्सर्जन होता है मेथेन का। इसका देखिए कीचड़ उसी को तो कहते हैं, दलदली भूमि को वही कीचड़ कहलाती है। इसका जानवरों की हड्डियाँ जब पड़ी रहती हैं काफ़ी समय तक सड़ने लगती हैं बिल्कुल, तो इनमें भी मेथेन गैस का उत्सर्जन होने लगता है। अगला है नाइट्रस ऑक्साइड। इसमें क्या होता है, ये नायलॉन उत्पादन का जो नायलॉन उद्योग है उससे उत्सर्जित होती है, कोयला के दहन से उत्सर्जित होती है, और जो मृदा में जो खाद की उपस्थिति होती है यानी कि जो रासायनिक उर्वरक डाली जाती है उससे भी नाइट्रस ऑक्साइड गैस उत्सर्जित होती है। याद कर लीजिए आप लोग ये चीज़ें, इनसे क्वेश्चन निश्चित आएगा हंड्रेड परसेंट। अगला है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन किसमें, एसी से निकलती है, फ्रिज से, इत्र और फोम उद्योग में भी इसका प्रयोग किया जाता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का, क्योंकि ये जो होती है ये शीतलक के रूप में कार्य करती है, चीज़ों को ठंडा करती है। इस वजह से इत्र उद्योग में भी ठंडा की जरूरत पड़ती है, फोम में भी, फ्रिज में भी और एसी में भी। तो यहाँ पर क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी कि सी एफ सी इसका नाम होता है, सी एफ सी भी इसे कहा जाता है। क्या कहते हैं? सी एफ सी। अब अगला क्वेश्चन, अगला पॉइंट है जलवाष्प। जलवाष्प क्या है? वायुमंडल, समुद्र तथा हिमखंडों से जो जलवाष्प की कण होते हैं अवशोषित किए जाते हैं, तो ये भी वायुमंडल में बने रहते हैं थोड़े बहुत, ये भी इसके लिए प्रभावित करते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट के अंतर्गत आते हैं जलवाष्प। तो ये पांचों चीज़ें आप लोग बिल्कुल रट लीजिए, थोड़े थोड़े हैं, आराम से याद कर सकते हैं आप लोग। अब बढ़ते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर, विश्व जनसंख्या दिवस कहाँ कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाते हैं? ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, किस गैस के कारण ताजमहल का रंग पीला पड़ने लगा है? तो किसके कारण ताजमहल का रंग पीला पड़ने लगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पर्यावरण की दृष्टि से। तो दोस्तों ताजमहल का रंग जो है वो संगमरमर की वजह से सफ़ेद है, और संगमरमर एक पत्थर होता है, और ये सल्फर डाइऑक्साइड गैस होती है, एस ओ टू गैस, जो हमारे वायुमंडल में ऊपर एकत्रित हो जाती है, वर्षा के साथ में नीचे आ जाती है। तो ये जब ताजमहल के ऊपर पड़ती है तो ताजमहल में संगमरमर से क्रिया करके ये उसका रंग पीला कर देती है। अब ये सल्फर डाइऑक्साइड गैस आती कहाँ से है? तो ये आती है दोस्तों मथुरा में जो तेल शोधक रिफाइनरी है, और इसके साथ ही साथ आगरा में भी काफ़ी चमड़ा उद्योग है। इसके अलावा अन्य जो कारखाने हैं, इन सभी से एस ओ टू गैस का उत्सर्जन होता है, और ये उस क्षेत्र के चारों ओर वायुमंडल में विद्यमान हो जाती है, और जब कभी वर्षा होती है उसके साथ वापस ज़मीन पर लौट आती है। इसी की वजह से सल्फर, इसी की वजह से ताजमहल का रंग जो है ये पीला दिखने लगा है, पीला पड़ गया है। इसको लेकर कई अब उपाय भी किए जा रहे हैं पर्यावरण की दृष्टि से कि कोई भी ताजमहल के आसपास बिल्डिंग नहीं बनेगी, ना ही कोई कारखाना लगाया जाएगा। दोस्तों ये आज आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट करवा दिए मैंने इस चैप्टर के। इसके आगे के अब एक दो चैप्टर बचे हुए हैं, उनको भी जल्दी हम लोग नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस कर लेंगे। इसके बाद इसका पूरा आपको एक प्रैक्टिस सेट मिलेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे इससे रिलेटेड, उनको मैं पूरा एक आपका प्रैक्टिस सेट तैयार कर दूंगा और उनको पूरा एक।
और उन सभी को आप लोगों को सॉल्व करना है, देखना है कि कितनी आपकी तैयारी हो गई है। तो दोस्तों अगर आपने पिछली वीडियोस ना देखी हैं तो चैप्टर तो पार्ट सिक्स तक की वीडियोस देख लीजिए। इसके अलावा एक क्लास आपको दोपहर में तीन बजे मैथ की मिलती है, इसके अलावा शाम को नौ बजे एक क्लास मिलती है। इन सभी की वीडियोज़ भी समय पर देखते रहिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें, अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।